आपके पास realme P2Pro Series का कोई यी Phone है तो यहां पे आप ab drawer alkalm कैसे fix कर सकते हैं जैसे कि देख सकते है ab drawer आप open करते है तो यहाँ पे ट्रॉर यह keyboard open हो जाता है तो यह जो keyboard है इसकी problem fix करने के लिए आपको क्या करना है यहां manage option पे click करना है App drawer Sept इस टेप से आ जाएगा option, कीबोर्ड को बंद कर देंगे, और इसके बाद यहाँ पे add app यह on रहेगा, app suggestion आप बंद रखेंगे, बैक कर लेंगे, अब आप app drawer को open करेंगे, तो app drawer नॉर्मली ऐसा दिखता है आपका, इन केस अगर app drawer आई नहीं रहे, नीचे से scroll up करने पे, तो आप set कैसे कर सकते हैं, screen पे touch and hold करके रखेंगे, slide करेंगे, more के option पे जाएंगे, home screen mode, और यहाँ पे अगर यह standard पे selected है, तो आपको इस पे click कर लेना है, बाकि यह 3 setting तो अभी मैंने just आपको बताई है, इन यह उस पे click कर लेंगे, तो नीचे से up करने पे app drawer आएगा, तो इस step से आप यहाँ पे setting कर लीजे, मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार,